यहां पर आपको मूव भी अच्छे खासे आ रहे हैं वो भी एक बार नज़र डाल देते हैं MCX पर रखे नज़र हमारी exclusive story थी 4% उपर आ रहा है शरत जी एक बार MCX पर भी आपसे एक क्विक राय लेना चाहूंगा सर आज हमारी खबर है हमने exclusively learn किया कि जो सेभी की technical committee है उन्होंने assessment दे दिया है और जल्द expect कर सकते हैं कि इस पर फैसला भी आजाए कभी अपने नई platform पर shift कर सकते हैं ज़रा MCX पर राय दें क्योंगी उस खबर के बाद stock में नई जान आ गई है सर पर यहां से मुझा लगता है कि अब बहुत ज़ादा upside आपको मिलना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि MCX लगबग तीस टाइम forward पर trade करी रहे तो बहुत ज़ादा upside मुझे यहां साथ इक्सर रुपए के आसपास की earning है यहां से कुछ बहुत बढ़ी आपको नहीं upside मिलके आती है तो expectation यही है कि इस साल तो अपसे date numbers रहेंगे बट अगले साल onwards वापस normal numbers आते हैं जैसे जैसे यह product का जो overhang को खतम हो जाता है तो एकसर बासर तिरसर रुपए के आसपास की earnings company रिपोर्ट करेगी तो उस पे already 30-32 time stock trade कर रहा है तो मुझे लगता है यहां से बहुत जादा upside मिलना थोड़ा सा मुश्किल है unless until कोई नया product launch होता है या यह software आने की वेज़े से अगर कोई नय triggers आते हैं कि इनका जो total volume जो यह handle कर सकते हैं जो volume है उसमें कोई बड़ी uptick आती है बट मुझे लगता है exchange के लिवल पे dominant positioning है और कोई नया product आने से भी इतना बड़ा change नहीं आ जाएगा कि volumes 15-20% additional बढ़ जाए तो normal growth 10-15% के आसपास आती है तो मुझे लगता है बगले 5-26 तक भी 63-64 रुपए के आसपास EPS आनी चीए 30-32 चल रहा है बहुत optimistic अगर आप यू लेते हैं और 40 टाइम बहुत बजार optimistic रहता है तो 40 टाइम तक हो सकता है ट्रेड कर जाए एक्सचेंज बिजनेस है तो 2400 रुपए तक के लक्षा सकते है मुझे लगता है यहां पर फुल्ली याद मार्जिनली ओवर वालू ने स्टॉक ओके यह है आपके लिए MCX अच्छी खाबर है और स्टॉक भी चलना चाहिए बट अलड़ी काफी यह अपमूव उस वैली को कैप्चर कर चुकी है